नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी बीए के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट political science यानी कि राजनीति शास्त्र है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में political science से जुड़े मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहेगा। और खास बात यह है कि कुछ छात्रों का जो है पेपर वो कल ही है, यानी कि राजनीति शास्त्र का पेपर एग्जाम जो है वो कल ही है कुछ छात्रों का, जैसे कि कानपुर यूनिवर्सिटी का। और भी जिन भी छात्रों के आने वाले दिनों में एग्जाम है वो भी वीडियो को देखेंगे, क्योंकि टॉप लेवल के क्वेश्चन मैंने बताए जो कि आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। आज का पहला क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन ध्यान से समझेंगे तो गारंटी आपको मैं देता हूं कि आपको काफी मदद मिलेगी एग्जाम में। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक व्यवहारवादी नहीं है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन एक व्यवहारवादी नहीं है, उसका आप लोगों को नाम लिखना है। तो ऑप्शन आपको दिख गए हैं, जो राइट होगा उसको आप लोगों को लिखना होगा कमेंट सेक्शन में। ठीक है, ये आप लोग को मालूम है तो बेशक कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ठीक है, हम इसके लिए आप लोगों का वेट भी कर ले रहे हैं। ठीक है, तो चलिए आपका समय होता है खत्म। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, निम्नलिखित में से जो एक व्यवहारवादी नहीं है वो है ठीक है, गार्नर। ठीक है, Garner, A number right answer हो जाएगा। याद रखिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से राजनीति विज्ञान के अध्ययन हेतु कौन सी एक निगम, ठीक है, निगमनात्मक पद्धति है? ऑप्शन मिल जाएगा प्रयोगात्मक, ऐतिहासिक, दार्शनिक, तुलनात्मक। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से राजनीति विज्ञान के अध्ययन हेतु कौन सी एक निगान, ठीक है, निगमनात्मक पद्धति है। तो ऑप्शन आपको दिए दिए गए हैं, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दार्शनिक। याद रखिएगा, दार्शनिक हो जाएगा। ठीक है, बढ़ेंगे हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है इतिहास भूतकाल की राजनीति है और राजनीति वर्तमान इतिहास, ये व्यक्त किया है या फिर ये कथन किसका है? जिन्होंने जिन्होंने कहा इतिहास भूतकाल की राजनीति है और राजनीति वर्तमान का इतिहास। तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे लॉर्ड ब्राइसेस ने, बिलोबी ने, और सी नंबर है फ्रीमैन ने, और डी नंबर सीले ने। तो ये जो आपको दिख रहे हैं ये राजनीतिज्ञ हैं। ठीक है, जैसे समाजशास्त्र, समाजशास्त्र आपको बता दें तो समाजशास्त्री होते हैं। ठीक है, तो उसी तरह ये लोग, ठीक है, राजनीतिज्ञ हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, वो हो जाएगा तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फ्रीमैन ने। ठीक है, ये जो व्यक्त किया है वो फ्रीमैन ने किया है, यानी कि ये जो पंक्ति कही है या फिर ये जो सेंटेंस है ये फ्रीमैन ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन राजनीति विज्ञान को विज्ञान मानता है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे बकल, और बी नंबर है सर फ्रेडरिक पोलक, और सी नंबर है कामटे, और डी नंबर है मिटलैंड, मेटलैंड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, छात्रों अगर आप लोगों को मालूम तो बेशक कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा आप लोग। ठीक है, तो चार नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा बी नंबर सर फ्रे, ठीक है, Frederick Pollock, sir Frederick Pollock. ठीक है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा युग्म सही, ठीक है, सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो ये ध्यान देना, इस तरह के भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आ सकते हैं, तो आप लोगों को सही मिलान करना वही क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो इधर है लेखक के नाम या राजनीतिक कह सकते हैं, और इधर है उनके पुस्तकों के नाम, ठीक है। तो पहले आप लोगों ने देखा होगा ऐसे मिलान होता नहीं था, ऐसे इनका इनसे इनका इनका, इन्होंने ये पुस्तक लिखी, इन्होंने ये पुस्तक लिखी है। तो क्वेश्चन का मतलब उस, उसी तरह है कि कौन सा युग्म सही मिलित नहीं, यानी कि कौन सा जो है इसमें वो, जैसे कि ये लेखक है और इनकी एक पंक्ति है, तो कौन सी इसमें गलत है जो इनकी पंक्ति ना हो, जैसे कि यह गेटल है तो गेटल की ये पंक्ति नहीं है मान लीजिए, ठीक है। तो इसमें से कौन सा सही है, ठीक है, सुमिलित नहीं है मतलब कि गलत है। तो पाँच नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा गेटल। गेटल की जो एलिमेंट्स ऑफ, ठीक है, पॉलिटिक्स है, ये इनकी रचना है, इनकी पुस्तक नहीं है, इसलिए ये सुमिलित नहीं है, याद रखिएगा ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र के बिना राजनीति शास्त्र, ठीक है, वास्तविक एवं सरहीन ढांचा मात्र है। ध्यान दीजिएगा, अर्थशास्त्र बिना राजनीति शास्त्र अवास्तविक एवं सरहीन ढांचा मात्र है, यह विचार किसने व्यक्त किया है? आपको मिल जाएंगे ऑप्शन मार्शल ने, बी नंबर है चार्ल्स वियर्ड ने, सी नंबर है सालिगमैन ने और डी नंबर है लॉर्ड ब्राइसने ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि छः नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर लॉर्ड, ठीक है, ब्राइसने, ठीक है, ब्राइसने ने ये व्यक्त किया है ये विचार। तो याद रखिएगा टॉप लेवल का क्वेश्चन है। Next number D number right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति शास्त्र तथा राजनीति शास्त्र में केवल मात्र का अंतर है, गुण का नहीं। ध्यान दीजिएगा, राजनीति तथा, ठीक है, सॉरी, नीति शास्त्र तथा राजनीति शास्त्र में केवल मात्र का अंतर है, गुण का नहीं। नीति शास्त्र का ही विस्तृत रूप राजनीति है, यह विचार किसने दिया या फिर यह पंक्ति किसने कही? ऑप्शन मिल जा रहे हैं आइवर ब्राउन द्वारा, लॉर्ड एक्टन द्वारा कहा गया है, विचार दिया गया है, या कैटलिप द्वारा दिया गया है, या मैकियावेली द्वारा किया गया है। तो सात नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर। राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, आइवर ब्राउन द्वारा ये विचार दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब कोई परिवर्तन होता है, ध्यान दीजिएगा, जब कोई परिवर्तन होता है तभी राजनीतिक प्रयोग भी हो जाते हैं, यह कथन किसका है? ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं अरस्तु का, गार्नर का, काम्टे का, रूसो का। तो यानी जो सात नंबर क्वेश्चन है, जब कोई परिवर्तन होता है तभी राजनीतिक प्रयोग भी हो जाते हैं, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, काम्टे के द्वारा ये लिखा गया है या फिर इनका ही कथन है, ध्यान रखिएगा काम्टे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सन 1948 में यूनेस्को, ध्यान दीजिएगा 1948 में यूनेस्को के तत्वावधान में पेरिस शिखर सम्मेलन में शामिल थे। समाजशास्त्री लोग शामिल थे, राजनीतिक शास्त्री लोग शामिल थे, अर्थशास्त्री लोग सारी शामिल थे या इतिहासकार शामिल थे। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, नाइन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। सन 1948 में यूनेस्को के तत्वावधान में पेरिस के शिखर में राजनीति शास्त्री सम्मेलन में शामिल थे, याद रखिएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीति विज्ञान ही वह शास्त्र है जो स्वर्णकारों के रूप में इतिहास के, ठीक है, धारा, ध्यान दीजिएगा, धारा रूपी नदी से संग्रह किया जाता है, या कथन किसका, यानी कि जो कथन है, ये जो इन्होंने सेंटेंस कहा है, ये किसने कहा है? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। ए नंबर है लॉर्ड ब्राइस, ठीक है, ब्राइसस का, सीले का, वार्गेस का, लॉर्ड एक्टन का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा टेन नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, यानी कि लॉर्ड एक्टन ने कहा है ये कथन, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि भूतकाल की राजनीति ही इतिहास है, ये विचार किसका है? साले का, लॉर्ड ब्राइस का, फ्रीमैन का, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, फ्रीमैन का। राज, ठीक है, भूतकाल की राजनीति ही इतिहास है, ये जो विचार है वो फ्रीमैन का है, इसलिए ग्यारह नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर सी हो जाएगा, याद रखिएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीति विज्ञान से संबंध विच्छेद करके इतिहास केवल साहित्य ही रह जाता है, यह कथन है बिस्मार्क का, ध्यान दीजिएगा, फ्रीमैन का, रूसो का, और लास्ट ऑप्शन है सो, ठीक है, सोले का। तो इन ऑप्शनों में से राइट आंसर हो जाएगा बारह नंबर क्वेश्चन का, वो हो जाएगा डी नंबर। ध्यान दीजिएगा बारह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कौन सा, डी नंबर, यानी कि सोले ने, सोले को, ठीक है, सोले, सोले का, याद रखिएगा। राजनीति विज्ञान में संबंध विच्छेद करके इतिहास केवल साहित्य ही रह जाता है, यह कथन सोले का है, ठीक है, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि बिना राजनीति शास्त्र के इतिहास का कोई मूल्य नहीं था, बिना इतिहास के राजनीति शास्त्र की कोई जड़ नहीं है, ये कथन है किसका है? तो ऑप्शन आपको दे दिए गए हैं, इनमें जो राइट है वो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए दो मिनट, दो सेकेंड, चार छः सेकेंड का वेट कर लेते हैं, अगर आप लोग बता सकते हैं तो बता लीजिएगा, ठीक है। चलिए आप लोगों का जो टाइम होता है वो समाप्त होता है यहीं पर। तो हम इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आप लोगों को बता रहे हैं, ठीक है, वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा आप लोग कमेंट सेक्शन में फिलहाल बता सकते हैं। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, सीले का। ध्यान दीजिएगा, बिना राजनीति शास्त्र के इतिहास का कोई मूल्य नहीं था, बिना इतिहास के राजनीति शास्त्र की कोई जड़ नहीं, ये कथन सीले का है। फिलहाल ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। यहाँ पर भी सीले होना चाहिए, यहाँ पर टाइप हो गया गलती से सोले, ठीक है, तो सीले भी यहाँ पर है, सीले जो राजनीतिज्ञ हैं, राइट आंसर हो जाएगा सीले इसमें भी और इसमें भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इतिहास और राजनीति भूत तथा वर्तमान के बीच स्थिति है, इसने एक से सामग्री ली है और दूसरे पर प्रयोग किया है, यह कथन किसका है? वार्गेस का, लॉर्ड ब्राइस का, रूसो का, मांटेस्क्यू का। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चौदह नंबर। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चौदह नंबर का क्या हो जाएगा? बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। राइट आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए बेशक, ठीक है। चलिए हम आप लोगों को पाँच सेकंड का टाइम दे रहे हैं, ठीक है। जो पंद्रह चौदह नंबर क्वेश्चन उसका राइट आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। राइट आंसर क्वेश्चन का हो जाएगा हो जाएगा बी नंबर, लॉर्ड ब्राइस ने कहा है, ठीक है, याद रखिएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, लॉर्ड ब्राइस ने, ठीक है, ये कथन प्रयोग किया है बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूसी क्रांति कब हुई थी? सन 1905 में, सन उन्नीस सौ उनचास में, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, सन उन्नीस सौ चौरानवे में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? रूसी क्रांति कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल का है, याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं, तो ध्यान से रखिएगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर। तो जो क्वेश्चन का जो राइट आंसर होता है दोस्तों वो होता है उन्नीस सौ सैंतालीस में रूसी क्रांति हुई थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में, ठीक है। सी नंबर राइट आंसर उन्नीस सौ सैंतालीस। पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ओके, चलिए हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि राजनीति अर्थशास्त्र जनता तथा सर्वोच्च शासन को समृद्ध बनाने का प्रयत्न करता है, ये कथन किसका है? आपको ऑप्शन मिल गए हैं, अगर आप लोगों को राइट आंसर मालूम है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप लोग भर दीजिए क्या राइट आंसर हो जाएगा। हम आप लोगों को पाँच सेकेंड का टाइम दे रहे हैं, फिलहाल आप लोग के लिए जो है हम वेट कर लेंगे थोड़ा, ठीक है, बताइए कमेंट सेक्शन में आप लोग, ठीक है। चलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम ये आप लोगों को बता दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर का राइट हो जाएगा, क्वेश्चन का राइट आंसर ए नंबर, यानी कि एडम स्मिथ ने। ओके, एडम स्मिथ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का उद्देश्य है सामाजिक सेवा, सार्वजनिक सुख, व्यवस्था बनाए रखना, इनमें से सभी। तो राज्य का जो उद्देश्य होता है दोस्तों वो होता है कि आप सभी चीज़ें व्यवस्थित कर रखें, समाज सेवा भी करें, सार्वजनिक सुख भी, व्यवस्था बनाए रखें। तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, इनमें से सभी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल एक भ्रम है, यह कथन किसका है? ऑप्शन मिल जाएंगे रोसो का, लास्की का, जी डी एच कोल का, इनमें से कोई नहीं। तो 18 नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा जी डी एच कोल का है, ठीक है। आर्थिक समानता के अभाव में राजनीतिक स्वतंत्रता केवल एक भ्रम है, यह कथन है जी डी एच कोल का, याद रखिएगा, C number right answer. Next question है कि निम्न में से यूनानी दार्शनिक, ठीक है, दार्शनिकों ने न्याय के किस पहलू पर बल दिया है? सामाजिक पर, नैतिक पे, राजनीतिक पर, वैदिक पे। तो उन्नीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्या? निम्न में से यूनानी दार्शनिकों ने न्याय के किस पहलू पर बल दिया है? वो दिया है, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन का? बी नंबर, याद रखिएगा, नैतिक पे दिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी अवधारणा सामाजिक न्याय पर बल देती है? बहुलवादी, मार्क्सवादी, उदारवादी, व्यक्तिवादी। तो निम्न में से जो अवधारणा सामाजिक न्याय पर बल देती है, ठीक है, उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बहुलवादी, ठीक है, ये देती है न्याय पर बल, बहुलवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का सबसे आवश्यक एवं महत्वपूर्ण तत्व सरकार, निश्चित भूभाग, संप्रभुता, जनसंख्या। तो राज्य का जो सबसे आवश्यक एवं महत्वपूर्ण तत्व जो है वो है संप्रभुता, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन संप्रभु राज्य है? कर्नाटक, संयुक्त राज्य संघ, उत्तर प्रदेश, नेपाल। तो 22 नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आने के बहुत सारे चांसेस हैं। निम्न में से जो संप्रभु राज्य है, ठीक है, वो है नेपाल, ठीक है, D number right answer. Next question है कि राज्य को परिवार का विस्तृत रूप किस दार्शनिक ने माना है? सुकरात ने, सर हेनरी मैन ने, एकिनास ने, अरस्तु ने। तो तेईस नंबर जो क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा, तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, अरस्तु ने माना है, ठीक है, विस्तृत रूप, D number right answer. Next question है कि सीमित राजतंत्र का समर्थन किसने किया? रूसो ने, हाब्स ने, जॉन लॉक ने, लास्की ने। तो इन ऑप्शनों में से यानी चौबीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा, हाब्स ने सीमित राजतंत्र का समर्थन किया है, बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाब्स किस देश का दार्शनिक था? पोलैंड का, इंग्लैंड का, साउथ अफ्रीका का, अमेरिका का। तो हाफ जो था, ठीक है, जो हाब्स था वो इंग्लैंड का दार्शनिक था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा, इंग्लैंड, हाब्स इंग्लैंड के थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है? प्राकृतिक समानता है, आर्थिक समानता है, राजनीतिक, उपरोक्त में से सभी। तो धन की उचित वितरण किस प्रकार की समानता है, तो वो उसकी जो राइट आंसर हो जाएगा छब्बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्थिक धन की जो, ठीक है, उचित वितरण है वो आर्थिक समानता का प्रकार है, ठीक है, याद रखिएगा, राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम संस्कार के कीटाणु किसमें दिखलाई देते हैं? देश में, राज्य में, परिवार में, समाज में। तो प्रथम संस्कार के कीटाणु जो दिखलाई देते हैं वो दिखलाई देते हैं परिवार में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य के निर्माण में सहायक तत्व हैं, रक्त संबंध शक्ति है, सामाजिक प्रवृत्ति है, इनमें से सभी। तो राज्य के निर्माण में जो सहायक जो तत्व हैं वो हैं रक्त का संबंध भी, शक्ति भी, सामाजिक प्रवृत्ति भी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से सभी याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चीन में साम्यवादी क्रांति कब हुई थी? हालांकि इस क्वेश्चन से कोई अर्थ नहीं है मेरा, लेकिन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो उनतीस नंबर क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो की पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक है साम्यवाद, ठीक है, वह न्याय, आदर्श राज्य, शिक्षा। तो प्लेटो की जो पुस्तक रिपब्लिक का उपशीर्षक जो है, ठीक है, उसका जो नाम है वो है साम्यवाद, ठीक है, याद रखिएगा साम्यवाद, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यानी कि थर्टी नंबर थर्टी वन क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से आदर्शवादी विचारक माने जाते हैं ग्रीन, ठीक है, काम्ट, हीगल, इनमें से सभी। काम्ट होना चाहिए यहाँ पर थोड़ा टाइप करने में कांट हो गया, ठीक है, काम्ट होगा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन आदर्शवादी जो विचारक काम्ट है, इसलिए यहाँ पर कांट गलती से हो गया, आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन इकतीस नंबर जो क्वेश्चन उसका राइट आंसर हो जाएगा होगा इनमें से निम्नलिखित में से आदर्शवादी जो विचारक माने जाते हैं वो ग्रीन, काम्ट, हीगल तीनों माने जाते हैं, इसलिए राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे डी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था किस अनुच्छेद में की गई है? ध्यान रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस है। तो चौदह वर्ष से कम आयु के बालकों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था जो की गई है, ठीक है, वो की गई है अनुच्छेद 45 में। राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो ने समाज को कितने भागों में बांटा है? तो प्लेटो के अनुसार जो समाज में डिवाइड, ठीक है, डिवाइडेशन है या फिर जो बंटवारा है या फिर भाग है, ठीक है, उन्होंने बांटा है, वो बांटा है कितने भागों में? राइट आंसर आप लोगों को मालूम तो कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तीन में बांटा है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है, याद रखिएगा तीन नंबर हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से स्वतंत्रता का रूप है व्यक्तिगत स्वतंत्रता, नागरिक स्वतंत्रता, प्राकृतिक स्वतंत्रता, इनमें से सभी। तो निम्न में से जो स्वतंत्रता का जो रूप है, ठीक है, निम्न में से जो स्वतंत्रता का जो रूप है वो है इनमें से सभी। तो याद रखिएगा राइट आंसर, यानी कि नागरिक, प्राकृतिक, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तीनों है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रूसो का जन्म कहाँ हुआ था? भारत में, चीन में, फ्रांस में, इंग्लैंड में, भारत में। तो ऑप्शन आपको दिए गए हैं, क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्रांस में। रूसो का जन्म फ्रांस में हुआ था, राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में केंद्र बिंदु है समूह, व्यक्ति, सरकार, समाज। तो न्याय के आधुनिक दृष्टिकोण में, ठीक है, जो केंद्र बिंदु है वो है समाज। राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे डी नंबर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से द मॉडर्न स्टेट के लेखक कौन है? मैकाइवर है, मैक्सी है, ग्रीन है, लास्की है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा मैकाइवर है, इसलिए राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे A number. The modern state के जो लेखक है वो मैकाइवर है, राइट नंबर आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि फ्रांस में राष्ट्रीयता की भावना कब बढ़ी? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, सन सत्रह सौ, ठीक है, नवासी में फ्रांस में राष्ट्रीयता की भावना बढ़ी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की सबसे उपयुक्त परिभाषा किसने दी है? रूसो ने दी है, ठीक है, विल्सन ने दी है, डॉक्टर गार्डनर ने दी है, लास्की ने दी है। तो राज्य की जो सबसे उपयुक्त परिभाषा जो दी है वो दी है डॉक्टर गार्डनर ने, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति कब हुई थी? तो ऑप्शन आपको मिल गए हैं, तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा, वो हो जाएगा, ठीक है, सोलह सौ अट्ठासी। याद रखिएगा सोलह अट्ठासी में इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति हुई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि प्रमुख जादूगर से राजा बनना आसान है या कथन किसका है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आने के बहुत सारे चांसेस हैं। गेटले का, रूसो का, मैकाइवर का, ठीक है, गिलक्राइस्ट का। तो जो प्रमुख जादूगर से राजा बनने बनना आसान है, ये कथन जो है वो है, ठीक है, गिलक्राइस्ट का, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? मोस्ट इंपॉर्टेंट और टॉप लेवल क्वेश्चन है। फ्रीमैन ने किया, लास्की ने किया, मैका, ठीक है, मैकियावेली ने किया, स्पेंसर ने किया। तो राज्य का शब्द का जो सबसे पहले जो प्रयोग है वो, वो जो किए थे उनका नाम है मैकियावेली, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। याद रखिएगा मैकियावेली के द्वारा राज्य शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। बयालीस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मैकियावेली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता अतिशासन का विलोम है, यह कथन किसका है? लास्की का, सीले का, ठीक है, बोसांके का, कोल का। तो राइट आंसर जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तैंतालीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा, सीले का है। ठीक है, ये कथन बी नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत ईश्वर विश्वास करता है? ठीक है, तो राज्य की उत्पत्ति के संबंध में कौन सा सिद्धांत ईश्वर, ठीक है, ईश्वर विश्वास करता है? ठीक है, तो उस पर विश्वास करता है, उसका जो नाम है मार्क्सवादी सिद्धांत, दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत, विकासवादी सिद्धांत, इनमें से सभी। तो चौवालीस नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत है। ठीक है, याद रखिएगा दैवीय उत्पत्ति का सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की प्रारंभिक इकाई क्या है? समाज, परिवार, कुटुंब, इनमें से कोई नहीं। तो राज्य की जो सबसे प्रारंभिक इकाई है वो है परिवार, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। इनमें से पूछा जा रहा है। ठीक है, राज्य की जो प्रारंभिक इकाई है वो परिवार है, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है संप्रभुता, सरकार, सुरक्षा, जनसंख्या। तो इनमें से राज्य का अनिवार्य तत्व जो नहीं है वो है सुरक्षा, यानी कि संप्रभुता, सरकार और जनसंख्या, ये सभी राज्य के एक तत्व हैं और इसमें से जो नहीं है वो सुरक्षा है। तो इस वीडियो में मैंने 46 यानी कि और भी क्वेश्चन है, हालांकि वीडियो लंबी हो रही है तो मैं जो क्वेश्चन बचे हैं कुछ टॉप लेवल के नहीं है तो हम अगले वीडियो में उनको कवर कर लेंगे फिलहाल। तो आज के इस वीडियो में इतनी क्वेश्चन। वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करेगा, कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो बेशक कमेंट करके पूछे। Telegram का चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।